हेलो एव्रिवाउन वेकम बाक टो शेप अप यूर लाइफ आज की वीडियो स्पेशली उन वीवर्स के लिए हैं जिन्होंने अभी अभी कुकिंग करना स्टार्ट किया है या फिर कुछ टाइम से वो कुकिंग कर तो रहे हैं लेकिन प्रॉपर पता नहीं होने की वज़ा से उन्हें अपने कुकिंग में कुछ कम ही लगती है तो क्या चीज़ें कैसे करनी है ताकि जो भी वो बनाएं उसे परफेक्शन के साथ बना पाएं तो चलिए देखते हैं ये टिप्स आपके कितने कामा सकते हैं मूली प्रांथा बनाने के लिए सबका तरीका अलग-अलग होता है कुछ लोग इसको डबल रोटी में बनाते हैं यानि कि उसकी फिलिंग जो करते हैं दो रोटियां बनाने के पाद उसको आपस में जॉइन कर देते हैं और उस तरह से बनाते हैं लेकिन सिंगल रोटी में बनाया गया प्रांथा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में लेकिन अगर उसकी फिलिंग इस तरह से निकल जाती है तो यह बहुत इरिटेटिंग होता है क्योंकि बार-बार फिलिंग निकल जाने की वज़़ा से वह हर जगा चेपकती है जिससे की प्रांथी का ट करते हैं उसमें आपको इसका सारा पानी निचोड़के निकालना है जिस तरह से मैंने कोफटे बनाना भी पताया था सेम ऐसे मैंने लॉक्टी को भी क्रश करके उसका पानी इस तरह से निकाला था क्यूंकि यह चीज़ें बहुत जादा जूसी होती है तो बहुत पानी के पकौड़े बनाते हैं या फिर परांथे बनाते हैं तो मेक शूर कि आपने पूरा पाणी निकाल दिया है और जो पानी इसमें से बच जाता है उसे फैकना नहीं है इस मूली के पानी से आटा गुन सकते हैं उसके बाइद जो भी मसाले आप डालते हैं जैसे मैंने प्यास कि हमारे मूली के बहुत ही पॉट ऐ बनें तो आटे का जितना बड़ा बॉल हम चपाथी बनाने के लिए ले लेंगे उससे थोड़ा सा बड़ा हम लेंगे प्राथा बनाने के लिए उस रोल करेंगे इसके बाद मूली के जो फिलिंग हमने रेडी करके रखी है उसमें से एक प्रांठे के लिए फिलिंग हम एककटोरी में अलग से निकालेंगे और उसमें एड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट तो इस टाइम पे हमने सॉल्ट एड करना है अगर हम सॉल्ट पहले एड कर देते हैं सारी फिलिंग में और साथ की साथ सॉल्ट एट करेंगे तो जब तक मूली और सॉल्ट अपना काम करेंगे तब तक हमारा प्राउट्था रेडी हो चुका होग으니까 झाया गरा 750 highway करते हैं किसी भी प्राउट के लिए tros तो ऐसे ही फिलिंग करनी है, बहुत ज़्यादा प्रेस करने की इसको ज़रूरत नहीं है, हलका हलका रोल करेंगे और इसमें सुखा अटा लगाएंगे, और जैसे चपाती रोल होती है, बिल्कुल वैसे ही मूली का प्रांठा रोल होता हुआ चला जाएगा चिपके बिना, अगर आपको लगता है कि इस तरह प्रांठे बनाने से ज़ादा टाइम कंजिम होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बलकि बहुत ही जल्दी और बहुत ही इसली प्रांठे बन जाते हैं, तो वे के उपर डालें से पर थोड़ा सा ओयल लगा लेंगे ब्रेश से उसके बाद प्रांठा उसके उपर डालेंगे, और जैसे ऐसे वो पकता जाएगा, उसे पलटते जाएंगे, और ब्रेश की सहाथा से इस पर ओयल लगाएंगे, और आपका प्रांठा रेडी हो जाएगा. सेकिंड टिप इस हाव तो बॉइल वाइट चना, चने बॉइल करना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन जब हम रेस्टोरेंट में चने खाते हैं, तो उसका कलर थोड़ा डिफरेंट होता है, तो वो कलर किस तरह से आता है, चलिए वो देखते हैं, वाइट चना को बॉइ बॉइल करेंगे, तो उसमें उसको डाल देंगे, या फिर आमला को अगर आप सुखा कर रखते हैं, तो उसको आप इसमें डाल देंगे, आमला की बहुत ही हाल्दी ऑप्शन है, तो उसको अगर चूस करते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है, तो मैंने आमला डाला है, इस में सोख करके ज़़ूर रखें, अगर चाई की पोटली आपने डाली है, तो बॉil होने के बाद वो आपने निकाल लेनी है, लेकिन अगर आपने आमला डाला है, तो उसको as it is ही मैश कर सकते हैं, उसको निकालने की चाले ताकि आपका जो बर्तन है वो हिले नहीं डो रडी करते वक्त तो आप आटा डालेंगे प्रात में उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे बहुत जादा पानी आपने एक साथ नहीं आड करना है अदर्वाइस आटा बहुत जादा गिला हो जाएगा और बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी बहुत इच्छी बने उसके लिए हमें बहुती सौफ डो रडी करना है तो इसके लिए थोड़ा होड़ा पानी डालते जाएंगे और सारा आटा इकठा करते जाएंगे जब रात में बिल्कुल भी सुखा आटा नहीं रहेगा और चार या पांच मिनट ही आप इसे गूंदेंगे तो बहुत ही अच्छा आटा रेडी हो जाएगा लेकिन आपको इसको रेस्टिंग टाइम भी देना पड़ेगा चार या पांच मिनट गूंद लेने के बाद इसको कवर करके आप साई टक दें अट लीस्स दस मिनट के लिए और आप 10 मिनट हो चुके हैं और 10 मिनट के बाद आप देखेंगे कि पहले के आटे गूंदे में और अभी गूंदे में कितना डिफ्रेंस आ गया हुआ है आटा बहुत जादा सॉफ्ट हो गया है इस आटे से बनाई हुई चपातियां आपकी बहुत अच्छी बनेंगी हार अगर आपके पास टाइम है तो 10-15 मिनट आप इसको और रेस्ट दे सकते हैं नहीं तो इमीजेटली भी चपाती बनाना शुरू कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले तबाद चपाती बेलना शुरू करते हैं आठे का बॉल आप कितना लेंगे वो डिपेंड डिफरंट डिफरंट शेप्स आपको देखने को मिलेंगी लेकिन कोई बात नहीं प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट तो आप प्रैक्टिस करते रहेंगे डेली यही काम जो आज आपको बहुत मुश्किल लगता है बहुत ही ईजी लिखने लगेगा और आप भी बहुत बहुत अच्छी चपाती बनाना शुरू कर देंगे गरम हो जाए तो चपाती को उस पर डालेंगे और हलका वाइट होने लगे एक साइड से तो इसे पलट देंगे और दूसरी साइड पर जब हलके ब्राउन डॉट्स आने लगे तो यही टाइम होता है सिधा फ्लेम के पूरी पूर्फेक्ट और क्रिस्पी पूरी बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया है दो कप गेहूं का आटा और साथ ही लिए हाफ अ कप अफ सूजी 1 टेबल स्पून डाले इसमें अजवायन 1 टेबल स्पून सॉल्ट और 1 टेबल स्पून ही रिफाइन ओल अब इन सब च आट करदेने से पूरिया और भी अच्छी बनती है और अब थोड़ा पानी ले के हम इसको गूनना शुरू करेंगे पूरी के लिए जो हम रेडी करते हैं वो थोड़ा हारD होता है यानि कि बहुत ज़ादा हार्ड भी नहीं और बहुत ज़ादा सॉफ्ट भी नहीं लेकिन चपाती के लिए जो हम डो रेडी करते हैं उससे थोड़ा सा हाड डो रेडी होता है साथ से आठ मिनट तक पूरा जोर लगा के आप इस आठे को गुंदें और उसके बाद दस मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए रख दें और उसके बाद जब आपने निकाल लेंगे तो आठा काफी अच्छा हो चुका होगा तो पूरियां बनाने से कम से कम एक घंटा पहले आप आठा रेडी करके रख लें पूरी बेलने से पहले जिस भी बरतन में आपने पूरी या फ्राइ करनी हैं उसमें तेल डाल के रखनें ताकि तेल गरम हो जाए अच्छे से और पूरी बेलना शुरू करें तारों तरफ से आपकी पूरी बिल्कुल होने चाहिए, कहीं से मोटी और कहीं से पतली नहीं होने चाहिए, पूरी का साइज आप अपनी मर्जी से रख सकते हैं, मेरा पूरी फ्राइय करने के जलिए तेल अच्छे से गरम हो गया है, यह नहींद हम फ्राइय करने के लिए तोड़ा सा आट individual के के हम यह थे तों इसे अगर आटक का खेकित पूर लेड़े, तो इसके उसमें亦This is a ABOUT तैल पूरी तो धेल Parkyonे करेंगे लिए टेर últimos गरम और फली हुई पूरिया रेडी है I think आप सब पी इसी तरह की पूरिया खाना पसंद करते हैं पूरिया अगर खसा हो और फुली हुई हो तो बहुत ही स्वादिश लगती है next step is how to make paneer at home market में तो आपको पनीर बहुत अच्छा मिल ही जाता है लेकिन घर पे भी आप सेम उसी तरह का पनीर बना सकते हैं बहुत ही easily दूद लेना है आप जितना भी पनीर बनाना चाते हैं जैसे कि मैंने यहां पर दो लिटर के राउंड दूद लिया है और यह दूद आपको मलाई के साथ ही लेना है जैसे ही दूद बॉयल हो जाए तो आप गैस बंद कर देंगे उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूं white vinegar द पानी अलग हो गया है उसके बाद मलमल का यानि की पतला सूती का कपड़ा लेंगे हम उसमें च्छान लेंगे इस पनीर को पानी इसका अलग कर लेंगे और पनीर अलग कर लेंगे आप चाहें तो सेम इसी तरह से दही या नीबू डाल के भी पनीर बना सकते हैं प्रोसीजर उपर ठाली रख दी है उल्टी कर के उस पर रखा है हमने पनीर फाली इसलिए किए ताकि जो पानी निकलेगा इसमें से वह सिधा परात में चला जाएगा उसके उपर एक और प्लेट ट्रकी है और उसके उपर मैने रख दिया है चकला पनीर को प्रेस करने के लिए आपको वेट देना है तो कोई भी वेट दे सकते हैं आप चाहें तो किसी कंटेनर में पानी फिल करके वो भी उसके उपर रख सकते हैं तो एक डेट घंटे में आपका पनीर रडी हो जाएगा और उसके बाद आप सारी चीज़ें हटा दें बहुत ही सौफ्ट और मार्केट जैसा पन पनीर हाड बनता है लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो पनीर बहुत ही सौफ्ट बनेगा और अगर आप इसी तरह से पनीर को एट लिस्ट वान विक तक फ्रेश रखना चाहते हैं तो किसी कंटेनर में थोड़ा सा पानी डालें और उसमें पनीर को डालके धकर फ् तो इस कंडिशन में हम फिर फ्लेम लो कर देंगे और 7-8 मिनट तक ऐसे ही इसे बॉयल होने देंगे अगर आप बहुत हाड बॉयल एक खाना चाते हैं जिसमें कि योग का आउटर पार्ट बहुत ब्लाक हो जाता है तो उसके लिए आपको 10-12 मिनट लगेंगे लेकिन मीडि इनके प्लाटफॉर्म पर मैंने रखा हुआ था यानि कि यह रूम टेंपरेचर पर ही थे फ्रिज में नहीं थे अगर यह फ्रिज में होते को बॉयल होने में 2-3 मिनट और लगते कई लोग एक्स को बॉयल करते हुए उसमें सौर डाल देते हैं ताकि वह फूटे नहीं या कई लोग कहते हैं कि विंटर में दही connect म हो पाता है तो बहुत इजिली सेट हो जाता है विंटर में भी आप देखें कैसे। सबसे पहले आपने दूद को गरम करना है इतना करना है कि आपकी फिंगर आराम से उसमें डिप हो जाए यानिकि वो सहन encar पाए तो उसके बाद उसको बटन में डाल देंगे जिस बर्तन में भी आपने दहीं सट करना है लेकिन उसके नीचे मैंने बेसिक हैं कोई भी टावल कोई भी मोटा कपड़ा कुछ भी आप रख सकते हैं वाम्त के लिए उसके बाद मैंने हाफ टी स्पून के राउंड लिया है दही उसको दूद में डाल के मिला देंगे अच्छे से उसके बाद उसके उपर लिट रखतेंगे आप करेंगे इसको अच्छे से हम कवर ताकि ये गर्मायश इसमें बनी रहे सबसे पहले मैंने किचन नैपकिन लिया है उसके बाद मैंने टाल लिये हैं दो आप चाहें तो कोई भी ब्लैंकेट रख सकते हैं जिससे की इसमें हीच बनी रहे और आपका दही सुबा तक बिल्कुल सेट हो जाएगा अगर आप दे टाइम में कर्ड सेट करना चाहते हैं बाहर दूप अच्छी निकली है तो इसी बर्तन को आप ब्लैंकेट में कवर करके दूप में रख दें दो घंटे में ही दही सेट हो जाएगा काफी दिनों से रिक्वेस्ट थी इस वीडियो की डिफरेंट डिफरेंट और बहुत ही बेसिक चीज